नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं सट्टा बाजार का विस्फोटक दावा। जी हां, आज इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ न्यूज एट शरद जी भी जुड़े हुए हैं और हमारे साथ खास मेहमान भी जुड़ेंगे, क्योंकि आ, क्रिकेट हो या फिर चुनाव, सट्टा बाजार हमेशा ही गर्म रहता है।
Thank you.
इसीलिए जो दावा सामने आया है उस पर हम चर्चा करेंगे। खास मेहमान भी हमारे साथ जुड़ेंगे। तो देखिए, लोकसभा चुनाव के रिजल्ट की तारीख नजदीक आते ही राजस्थान का सबसे चर्चित सट्टा बाजार का आकलन एक बार फिर से सुर्खियों में बना हुआ है। तीन चरणों की वोटिंग के बाद फलोदी सट्टा बाजार देश भर में बीजेपी को जितनी सीटें दे रहा था, अब चौथे चरण हो जाने के बाद सट्टा बाजार ने उसमें कुछ कमी कर दी है। अब देश भर में फलोदी सट्टा बाजार को लेकर चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। और देखिए, सट्टा बाजार का अनुमान NDA जो है 400 पार नहीं कर पा रही है। हालांकि NDA की ओर से, बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है कि इस बार 400 पार, लेकिन जो दावा सट्टा बाजार की ओर से सामने आया है, फलोदी सट्टा बाजार की ओर से, उसमें दावा किया गया है कि NDA 400 पार नहीं कर पा रही है। सट्टा बाजार के मुताबिक तीसरी बार मोदी सरकार बन रही है, लेकिन NDA का जो ये सपना है ये पूरा होता हुआ इस दावे में नजर नहीं आ रहा है। तो वहीं बीजेपी को 296 से 300 सीटें मिलने का अनुमान इस रिपोर्ट में, इस दावे में किया जा रहा है। NDA गठबंधन की बात करें तो देखिए, NDA गठबंधन को तीन सौ उनतीस से 332 सीटें मिलने का अनुमान है और कांग्रेस को पिछली बार की तरह अट्ठावन से बासठ सीटें मिलने का अनुमान है। तो वहीं यूपी में बीजेपी को बासठ से पैंसठ सीटें मिलाने की, मिलने की यहां पर संभावना है। शरद जी देखिए, ये फलोदी सट्टा बाजार ने जो दावा किया है, कहीं ना कहीं NDA का जो सपना है बीजेपी का 400 पार, वो होता हुआ तो नजर नहीं आ रहा है, लेकिन बीजेपी की सरकार बनना ये कहा जा रहा है।
बिल्कुल आपने ठीक कहा, लेकिन मुझे लगता है कि एक चीज़ जो जिसको शायद हम मिस करते हैं, मिस इसलिए करते हैं कि बीजेपी ने, बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो किसी भी अपने से जुड़ी हुई किसी भी बात को, किसी भी कल्पना को या किसी भी दावे को सच के बहुत नज़दीक ले जाकर खड़ा करने में उसे महारत हासिल है।
जी। जी।
और यही वजह है कि हम ऐसा सोच रहे हैं जैसे 400 पार कोई बहुत सहज चीज़ है कि आप चुटकी बजाते हैं और 400 पार आप हासिल कर लेते हैं। 400 पार अगर भारत के संसदीय इतिहास में, राजनीतिक इतिहास में हम देखें तो ये rarest of the rare moments रहे हैं।
जी।
जब कोई बहुत बड़ी घटना घटती है, जैसे इंदिरा जी का जब उनकी हत्या हुई, उनके अंगरक्षकों ने ही की, उसके बाद जो चुनाव हुए उसमें जो कांग्रेस को जनादेश मिला वो जनादेश इस तरह का था।
जी।
एक सरकार जो तीसरे टर्म के लिए लगातार खम ठोक रही है, मैदान में उतर रही है, उस सरकार का 400 पार का नारा इसलिए है कि वो अपनी स्ट्रेंथ पे खेल रही है, वो अपनी ताकत बता रही है कि हम तीसरी बार एंटी इनकम्बेंसी की बात कोई नहीं कर रहा है देश में, कोई हमारे विरुद्ध हमारी किसी पॉलिसी, हमारी किसी नीति को लेकर कोई चर्चा नहीं कर रहा है कि बहुत कमजोर है, इस बार फंसेगी बीजेपी की सरकार, कहीं उलझेगी।
जी।
हम तो बात कर रहे हैं कि इस बार हम 400 पार करेंगे। तो ये जो नारा है बीजेपी का, दरअसल ये एक मनोवैज्ञानिक बढ़त लेने की कोशिश है। और जब से ये नारा आया है, लोगों के मन में भी मैंने देखा है कि उन्होंने किसी ने नहीं कहा अरे कहाँ साहब 400 पार कहीं हो सकता है क्या, अरे गजब कर रहे हैं आप 400 पार। यानी बीजेपी कहीं ना कहीं इसका बीजारोपण ठीक तरीके से करने में सफल रही। और जब आप जिसको कहते हैं जो अग्निपंख आत्मकथा है एपीजे अब्दुल कलाम की, उसमें वो कहते हैं साक्षी कि एम हायर, अगर आप लक्ष्य बड़ा रखेंगे तब जाकर आप उसके आसपास तो पहुंचेंगे ना।
जी। बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि बीजेपी का जो फलोदी सट्टा बाजार और तमाम तरह के जो राजनीतिक पंडित विश्लेषण निकाल रहे हैं, वो यही निकाल रहे हैं कि तीसरी बार भी बीजेपी करीब करीब 330 और 340 या 350 के करीब। तो मुझे लगता है कि बीजेपी को गर्व करने लायक, अगर ये दावा सही साबित होता है तो ये जनादेश गर्व करने लायक है और बीजेपी इससे घोर संतुष्ट होगी।
जी।
जी
हम्म बिल्कुल। तो देखिए, फलोदी सट्टा बाजार ने एमपी में बीजेपी की चिंता बढ़ा दी है। एक और बड़ी अपडेट इसी से जुड़ी हुई, एमपी में बीजेपी की सीटें जो है कम हो सकती हैं, ऐसा हम नहीं बल्कि फलोदी सट्टा बाजार की ओर से दावा किया जा रहा है। सात सीटों पर फलोदी के अनुसार जबरदस्त टक्कर देखने को मिल रही है और ये सात सीटें कौन सी हैं ये भी आप देख लीजिए। छिंदवाड़ा, मंडला, सतना में कश्मकश जो है यहाँ पर यह मुकाबला है, तो वहीं मुरैना, ग्वालियर, राजगढ़ और झाबुआ में भी कड़ी टक्कर है। हाल ही में यह दावा किया है और एमपी को लेकर यह अपडेट है। मुरैना, ग्वालियर, राजगढ़ और झाबुआ में कड़ी टक्कर बताई जा रही है। तो जबरदस्त मुकाबले के बाद बीजेपी के आगे निकलने का भी अनुमान है, हालाँकि टक्कर भी बताई जा रही है। तो एमपी में बीजेपी को 27 से 28 सीटें मिल सकती हैं। और देखिए, पूरे दावे के बाद शरद जी, एमपी को 27 से 28 सीटें मिलने का दावा किया जा रहा है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जी।
आप देखिए, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि कड़ी टक्कर का मतलब क्या होता है।
हम्म।
कड़ी टक्कर का मतलब है जो छिंदवाड़ा में 2019 में कड़ी टक्कर थी, जब जीत हार का अंतर कांग्रेस और बीजेपी के बीच में सैंतीस हजार से कुछ अधिक मतों तक सिमट कर रह गया था। आमतौर पर बड़ी अच्छी लीड मानी जाती है विधानसभा में पचास हजार से ऊपर की लीड। विधानसभा में अगर आप पचास हजार से ऊपर की लीड से जीतते हैं तो ये अच्छी खासी लीड मानी जाती है कि बढ़िया अच्छे तरीके से जीते। लाख से ऊपर जाते हैं, दो लाख से ऊपर जाते हैं, तब तो बल्ले बल्ले है। लेकिन लोकसभा में अमूमन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा ताकतवर चेहरा हो किसी पार्टी के साथ, तो वहाँ ढाई से तीन लाख की जीत सहज जीत मानी जाती है और चार से पांच लाख की जीत बम्पर जीत मानी जाती है। ऐसे में अगर आप किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सैंतीस हजार की पर आकर खड़े हो जाते हैं 2019 में जैसा छिंदवाड़ा में हुआ, तो इसका मतलब है कि इन छह सात सीटों पर कड़ी टक्कर का आशय ये भी है कि वहां जीत हार का फैसला आप ये मानिए कि 30 से पचास हजार के बीच हो सकता है और इसमें उस टीम का पलड़ा भारी रहेगा जिसका एज होता है या जिसके पास एक मजबूत स्ट्रांग लीडरशिप होती है।
जी।
इसीलिए फलोदी सट्टा बाजार इसको इस तरह से इंटरप्रिटेट कर रहा है कि मध्य प्रदेश में कड़ी टक्कर के बाद आधा दर्जन से ज्यादा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी 27 से 28 सीटें, यानी कड़ी टक्कर में सात सीटों पर कड़ी टक्कर, 28 सीटें दे रहा है।
हम्म। लेकिन बिल्कुल शरद जी, और बिल्कुल, और अगर ये दावा सही निकलता है और कांग्रेस जिस स्थिति में इस बार है, 2019 के मुकाबले की बात करें, अपने ही साथी छोड़कर चले गए, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस ने फिर अच्छा प्रदर्शन किया, अगर ऐसा कुछ सही रहा तो।
लेकिन जी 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 चलिए तो एक बार जयप्रकाश पाराशर जी, सीनियर जर्नलिस्ट, राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ हैं। जयप्रकाश जी, किस तरह से आप देखते हैं 400 पार क्या एक मनोवैज्ञानिक दबाव बनाने का नारा था और बीजेपी बहुत संतुष्ट होगी? जैसी चर्चा हम कर रहे थे कि अगर ये 340 और 330 और 350 के आसपास का फिगर होता हो तो बहुत संतुष्ट होंगे बीजेपी के टॉप लीडरशिप।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि काफ़ी संतुष्ट होंगे, क्योंकि मुझे मुझे जो जानकारी है और मैंने सुना है कि जो शुरुआती दौर में जो भारतीय जनता पार्टी की बैठकें होने लगी थी लोकसभा चुनावों को लेकर के, तो ये सुझाव एक सर्वसम्मति थी इस पर कि पिछली बार से ज़्यादा सीटें आनी चाहिए। जाहिर है कि पिछली बार से ज़्यादा सीटें लाने के लिए आपको ज़्यादा बड़ा लक्ष्य रखने की ज़रूरत थी। एक 400 का जो स्तर था, ये कि मनोवैज्ञानिक रूप से काफ़ी मैसेजिंग लेवल था कि इससे आप अपने लोगों को प्रेरित करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि एक पार्टी की सरकार अगर दो टर्म से लगातार पावर में है तो अपने वर्कर को और उन समर्थकों को जो वर्कर नहीं हैं उनको बूथ तक लाने के लिए, प्रेरित करने के लिए कोई ना कोई एक बड़ा लक्ष्य पार्टी रखना चाहती थी। मुझे लगता है कि ये 400 का जो आंकड़ा है ये वहीं से खोजा गया है। हालांकि अच्छा, इसका एक उनको रणनीतिक लाभ ये हुआ शरद जी कि विपक्ष जो है वो उस 400 में लग गया, और यानी कि भाई भारत का संविधान तो दो सौ बहत्तर के बाद सरकार बना देता है, तो उसका कोई अर्थ ही नहीं है देखा जाए विपक्ष के लिए 400 के आंकड़े का।
जी।
लेकिन विपक्ष जो है वो इस लाइन पर लग गया कि 400 नहीं आएंगी। तो जब आप ये स्वीकार कर लेते हैं कि 400 नहीं आएंगे आप इस आ, नैरेटिव को मान लेते हैं अपने आप में, तो आप शायद ये मान लेते हैं कि दो सौ बहत्तर तो आ ही रही है, मतलब सरकार तो बन ही रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की आ, अगर 300 से 350 के बीच में सीटें आती हैं तो वो बहुत काफ़ी खुश होंगे, बहुत अच्छा महसूस करेंगे।
बिल्कुल, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट बात है कि, और मुझे ये भी लगता है कि इस पूरे प्रसंग में कि ये एक साइकोलॉजिकल प्रेशर की तो एक स्ट्रैटेजी थी ही, और इसके साथ अपने कार्यकर्ता को मोटिवेट करने का भी एक मंत्रा था कि आप जब लक्ष्य ऊंचा रखेंगे तभी आप उसके आसपास तो पहुंच पाएंगे। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि विपक्ष इसी में उलझ गया कि 400 पार तो आ ही नहीं सकता, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। अनिल द्विवेदी जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, छत्तीसगढ़ से जुड़े हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। अनिल जी, आपका भी बहुत स्वागत करता हूं। और इससे पहले कि हम अनिल जी का रिएक्शन लें, हमें साक्षी बताएंगी कि छत्तीसगढ़ को लेकर फलोदी सट्टा बाजार जो है वो क्या कुछ कह रहा है और क्या वहाँ की स्थिति बन रही है। जी साक्षी।
जी बिल्कुल, तो छत्तीसगढ़ को लेकर भी अपने दर्शकों को एक बार फिर से अपडेट देते हैं। छत्तीसगढ़ में बीजेपी क्लीन स्वीप करने की तैयारी में है, ऐसा दावा किया जा रहा है। तो 11 की 11 सीटें यहां पर बीजेपी जीत सकती है। फलोदी सट्टा बाजार ने जो दावा किया है, जो आकलन है वो आपको बता रहे हैं। फलोदी सट्टा बाजार का ताजा अनुमान, बीजेपी को 10 से 11 सीटें मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है। तो छत्तीसगढ़ में 11 की 11 सीटें भी जीत सकती हैं, तो 10 से 11 यानी कि 11 भी जीत सकती हैं। कब कब सटीक बैठा है फलोदी का सट्टा, ये भी जल्दी से आपको बता देते हैं। तो देखिए 2019 लोकसभा चुनाव में सभी दावे जो हैं वो सटीक निकले थे। फलोदी सट्टा बाजार ने बीजेपी को तीन सौ उनतीस से तीन सौ बत्तीस सीटें दी थी। तो 2019 के परिणाम में बीजेपी को 303 सीटें मिली और पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में भी अनुमान सटीक साबित हुआ। और छत्तीसगढ़ की हम बात कर लेते हैं शरद जी, तो देखिए यहाँ पर 10 से 11 सीट को लेकर दावा किया जा रहा है, ये आकलन है फलोदी सट्टा बाजार का।
बिल्कुल आपने सही कहा। और आज मैं सुन रहा था आकलन एक राष्ट्रीय स्तर के निजी टेलीविज़न चैनल पर, जिसमें प्रशांत किशोर नामचीन जो चुनाव के विश्लेषक हैं, वो ये कह रहे थे कि बीजेपी ने वो सारे अनुमान लगाए हैं, मैन टू मैन जिस तरह मार्किंग होती है कि कहाँ हम कम होंगे और कहाँ हम उसका घाटे की क्षतिपूर्ति करेंगे। तो ये भी बीजेपी का प्लान तैयार है। इसीलिए वो प्रशांत किशोर जी का ये दावा था कि आपको पश्चिम बंगाल पर निगाह रखनी पड़ेगी, आपको तेलंगाना पर निगाह रखनी पड़ेगी। केरल में इस बार बड़ी उम्मीद है कि शायद बीजेपी वहाँ वो सीट ले आए जो शशि थरूर साहब की है, मानी जाती रही है, मानी क्या जाती रही है, वहाँ से उनका रिप्रेजेंटेशन है। तो तमाम तरह की बातें हैं। तो बीजेपी क्या इस तरफ से पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और वहाँ से आगे बढ़ते हुए वो दक्षिण के कुछ राज्यों में क्या कंपनसेट करेगी? तो ये एक बहुत दिलचस्प बात होगी कि बीजेपी ने क्या ये भी अनुमान लगाया है कि राजस्थान में उसे कुछ नुकसान हो सकता है, मध्य प्रदेश में शायद एक के बजाय दो हो जाएं कांग्रेस की, ऐसा भी क्या उन्होंने अनुमान लगाया है? क्योंकि ये बताने की रणनीति नहीं है। और बिहार में कोई ऐसा मेजर लॉस नहीं होगा, ऐसा प्रशांत किशोर जी का अनुमान था। और उनका ये भी कहना था कि महाराष्ट्र में भी मुझे कोई ऐसा इक्वेशन नहीं दिख रहा है जो बीजेपी को वहाँ से एक सेटबैक मिलेगा। महत्वपूर्ण बात उन्होंने ये भी कहा कि उत्तर प्रदेश में भी मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं दिख रही है जो बीजेपी को चौंका सकती है, जितनी सीटें उसकी 2019 में थी उसके आसपास ही होगा।
हम्म।
अनिल जी की तरफ मैं ज़रूर चलना चाहूँगा। अनिल जी, छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करूं तो छत्तीसगढ़ में 11 की 11 सीटों पर अब पल्ला भारी दिख रहा है। इसके पहले हम देख रहे थे तो ज़रूर ऐसा लग रहा था कि कुछ दिग्गज हैं जो चुनौती देते हुए भारतीय जनता पार्टी को नज़र आ रहे थे, चाहे भूपेश बघेल जी की बात करें, ताम्रध्वज साहू जी की बात करें या फिर कोरबा की बात करें। अब जो सिनेरियो है, क्या आपको लगता है कि ओवर द टाइम बीते करीब करीब 15-20 दिन, 25 दिन या एक महीने में ये परसेप्शन कुछ बदला है? आप फलोदी सट्टा बाजार से इसको रिलेट करके कैसे देखते हैं? जी
देखिए शरद जी, लोकसभा चुनाव अब अंतिम दौर में है और रिजल्ट तो चार जून को आएंगे, उसके बाद स्थिति साफ होगी कि देश में कौन सरकार बना रहा है। लेकिन अनुमानों का दौर शुरू हो चुका है, संभावनाएं भी सामने आने लगी हैं, चाहे न्यूज चैनल हो, चाहे वो आम आदमी के बीच की बातचीत हो, चाहे फिर वो सट्टा बाजार हो। छत्तीसगढ़ में भी एक सट्टा बाजार है जिस पर अभी कुछ दिनों पहले पुलिस ने मुहिम चलाई और उनमें कुछ लोग गिरफ्तार किए। तो छत्तीसगढ़ में भी सट्टा बाजार है, वो भी अपने अपने परिणाम दे रहा है। अब जहां तक आपने फलोदी सट्टा बाजार की बात कही है, मुझे याद है कि दो जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें फलोदी सट्टा बाजार ने ये बताया था कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बन रही है, लेकिन नतीजा क्या हुआ ये आप और हम सब जानते हैं। बीजेपी की सरकार बनी छत्तीसगढ़ में और कांग्रेस की सरकार नहीं बन सकी। तो आमतौर पर सट्टा बाजार एकदम से सही साबित हो जाते हैं।
जी।
ये वैसा ही है जैसे कि न्यूज चैनलों का जो एग्जिट पोल है वो कभी-कभी गड़बड़ा जाता है, अधिकांशतः गड़बड़ाते ही हैं, बहुत कम एग्जिट पोल सही नतीजों पर आ पाते होंगे।
हम्म हम्म
तो सट्टा बाजार भी वैसे ही है। फलोदी सट्टा बाजार को लेकर के आप देखिए कि साउथ में ट्रेंड बहुत ज्यादा है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, यहाँ पे सट्टा बाजार बहुत चलता है और वहीं के सट्टा बाजार ज्यादा इस तरह की सनसनी और इस तरह का आ, समीकरण लेकर सामने आते हैं। अभी ज्यादा चर्चा में पूरे देश में फलोदी सट्टा बाजार है, क्योंकि उसने इसके पहले जो भविष्यवाणियां की थी वो कुछ सही साबित हुई।
पर यदि मैं छत्तीसगढ़ के संदर्भ में बात करूं तो यहाँ तो पहला जो फलोदी सट्टा बाजार का समीकरण था वो तो गड़बड़ाया ही है, वहां तो अभी बीजेपी की सरकार है। और छत्तीसगढ़ का राजनीतिक समीकरण हम जानते हैं, पिछले अभी साक्षी बता रही थी कि पिछले आ, क्या परिणाम रहे छत्तीसगढ़ में।
हम्म।
कांग्रेस बहुत अच्छी स्थिति में भी यदि रहेगी तो पांच सीट से ज्यादा नहीं जीत पाई छत्तीसगढ़ में। सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस पांच सीट है कांग्रेस का। और पिछले पांच लोकसभा चुनाव हुए हैं, चार में से वो एक में सिर्फ पांच सीटें जीती, बाकी तीन में तो ग्यारह ग्यारह सीटें, दस सीटें बीजेपी जीतती चली गई, एक या दो सीटें ही कांग्रेस के हिस्से आती रही।
जी।
बंसल जी ने भी छत्तीसगढ़ में समय गुजारा है, वे जानते हैं कि कांग्रेस यहाँ पर कितनी जमीन के धरातल स्तर पर कमजोर है।
जी।
तो इसलिए मुझे लगता है कि इस बार भी जो परिणाम आएंगे, फिर मोदी का जादू चल रहा है। पिछली बार भी मोदी का जादू चला तो कांग्रेस बीजेपी ने नौ सीटें जीत ली थी, दो सीटें कांग्रेस के खाते में थी। इस बार भी मोदी का जादू चल रहा है, उनकी गारंटी चल रही है।
बिल्कुल। जी।
विधानसभा चुनाव भी इसी आधार पर बीजेपी वापस आई, मोदी की गारंटी के आधार पर। और पूरे देश में उनका जादू चल रहा है, मोदी की गारंटी भी चल रही है। हर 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 चेहरा तो मोदी नजर आ रहा है लोकसभा चुनाव में, किसी दूसरे कैंडिडेट का अपना कोई वजूद ही नहीं दिखता है, ऐसा लग रहा है सब मोदी के चेहरे पर दिख के आ रहे हैं।
बिल्कुल अनिल जी, बिल्कुल। जी हाँ, जी हाँ, आप आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और अगर जी हाँ, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो इन दोनों स्टेट में हमेशा से, जैसा आप बता भी रहे हैं, उस दौर में भी जब मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं होते थे, अटल और आडवाणी युग की हम बात कर रहे हैं, तब भी, और जब दोनों राज्य एक होते थे तब भी लोकसभा चुनाव के नतीजे भारतीय जनता पार्टी के लिए हमेशा सपोर्टिव होते थे एज कंपेयर टू विधानसभा चुनाव। भले ही दिग्विजय सिंह दस साल मुख्यमंत्री रहे हों, लेकिन अगर आप उनके समय तिरानवे और अट्ठानवे के आसपास हुए लोकसभा चुनाव भी देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि वहाँ मायूसी की वजह कोई बीजेपी के लिए नहीं मिली। तो ये कह सकते हैं कि एक ट्रेंड रहा है कि एक भारतीय जनता पार्टी का nationalist hardcore voter Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ में है, जो प्रोबेबली हिंदुत्व को लेकर बहुत मुखर है, वोकल है। मध्य प्रदेश तो आप जानते ही हैं कि मालवा, निमाड़ और तमाम पट्टी, लेकिन अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ की भी तो वहाँ भी वनवासी कल्याण आश्रम, ये तमाम जो आनुषांगिक संगठन हैं, इन्होंने आदिवासी बहुल क्षेत्रों, सरगुजा, बस्तर जितना काम किया है तो एक पकड़ है वहाँ आरंभ से, और यही वजह है कि बीजेपी की तरफ ये कहानी बढ़ती है। आपको एक छोटा सा और अपडेट न्यूज़ से जुड़ा दे दें, छत्तीसगढ़ से ही जुड़ा है कि फलोदी सट्टा बाजार के आंकड़ों को लेकर छत्तीसगढ़ में सियासत तेज हो गई है। एक तरफ बीजेपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 400 पार का नारा बुलंद कर रही है, तो वहीं कांग्रेस इंडी गठबंधन की सरकार बनाने का दावा भी प्रस्तुत कर रही है। और ये दोनों ही दावे अपनी तरफ अपनी अपनी बातें और अपने अपने दावे कर रहे हैं। देख लीजिए पहले कि किस तरह से ये कहानी, राजनीतिक कहानी आगे बढ़ रही है।
सट्टा बाजार कोई मैं उसको क्राइटेरिया नहीं मानता, आपको जानकारी अधिक होगी सट्टा बाजार के बारे में, बट मैं जानता ये ज़रूर हूँ कि नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व पर पूरे भारत की जनता, पूरे छत्तीसगढ़ की जनता जनार्दन भरोसा करती है और उनके लिए, उनको आशीर्वाद देने के लिए लहर ही नहीं पूरे देश में सुनामी चल रही है और ये सारे आंकड़े पार होंगे।
सभी चरणों में कांग्रेस की और इंडिया गठबंधन की लगातार बढ़ते बढ़ रही है। सात चरण आने के बाद सात चार जून को पूरी स्पष्ट और क्लियर हो जाएगा कि इस समय पूरी सट्टा बाजार या पूरे एग्जिट पोल पूरी तरह ध्वस्त होंगे और देश में इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी। रही छत्तीसगढ़ की बात, छत्तीसगढ़ की बात पहले भी हम लोगों ने कहा है, अभी भी कह रहा हूं कि छत्तीसगढ़ में इस समय नया इतिहास बनने वाला है और हम भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा सीटें जीत कर आए।
तो चलिए, नए इतिहास के दावे हैं दोनों पार्टियों की तरफ से और लगातार जब दावे जीत के दोनों ही पार्टियों की तरफ से आ रहे हैं तो उड़ीसा में प्रचार के दौरान अमित शाह जी ने बड़ा दावा करते हुए 400 पार का नारा फिर दोहराया है। उन्होंने कहा कि पांच चरणों के चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी 310 सीटें जीत रही थी। ये भी बड़ा मनोवैज्ञानिक एक प्रेशर बनाते चल रहे हैं अमित जी। मोदी जी ने 310 से ज्यादा सीटें जीतकर सरकार बनाने का काम किया है। छठवें और सातवें चरण में 400 पार करना है। बता दें कि इससे पहले उन्होंने चौथे चरण के बाद 270 सीटें जीतने का दावा किया था और पांचवें चरण के बाद 40 सीटें इसमें और बढ़ाने का दावा करते हुए उन्होंने अब ये 310 की बात कही है। तो सुन लीजिए कि अमित शाह जी किस आत्मविश्वास से ये दावा करते हुए आगे बढ़ रहे हैं कि हम तो सरकार बना ही चुके हैं। सुनिए।
का पांच चरण का चुनाव समाप्त हो चुका है, परिणाम जानना है क्या? <clears throat> अरे जोर से बोलो, परिणाम जानना है क्या? देखो भाई, पांच चरण में मोदी जी 310 से ज्यादा सीटें जीतकर सरकार बनाने का काम पूरा कर। अब छठे और सातवें चरण में 400 पार कराना है, 400 पार कराना है। मैं आज बंगाल के लोगों को, वन गांव के लोगों को कहने आया हूं, चार चरण पूरे हो गए हैं, 380 सीटों का चुनाव पूरा हो गया है। ये 380 सीट में मोदी जी 270 सीट लेकर पूर्ण बहुमत प्राप्त कर चुके हैं।
एक मतदाताओं का वर्ग होता है जिसको अंग्रेजी में कहते हैं फ्लोटिंग वोटर्स। फ्लोटिंग वोटर्स वो होते हैं जो फ्लो करते रहते हैं, यानी वो किसी राजनीतिक आइडियोलॉजी के साथ चट्टान की तरह नहीं खड़े रहते। वो ये मानते हैं कि जहाँ ज़्यादा ताकत है उसी की ताकत और बढ़ानी चाहिए। तो वो बहुत केयरफुल, बहुत सतर्क होकर देखते रहते हैं, जानने का प्रयास करते रहते हैं कि दम किधर है। तो ये जो फ्लोटिंग वोटर्स हैं, ये जीत हार जब कई बहुत नैरो मार्जिन की है, वहाँ ये लोग बड़ा अहम रोल प्ले करते हैं। और अमित शाह जी का ये जो प्रयास है, ये फ्लोटिंग वोटर्स कि वो सभा में होंगे और वो सोच रहे होंगे कि 310 बोल रहे हैं अमित शाह जी, भैया कुछ ना कुछ तो है यार, कॉन्फिडेंस देखो आप, मतलब पहले कह रहे 270, अब कह रहे 310। तो ये मनोविज्ञान को ऐसे फ्लोटिंग वोटर्स के भी एक छोटा कमेंट आपका जयप्रकाश जी इस पर जरूर चाहूंगा। जी।
नहीं, बिल्कुल सही बात है कि एक वोटर तो वो होता है कि जो साल भर पहले ही अपनी राय बना लेता है किसी सरकार के बारे में।
जी।
दूसरा एक वो होता है कुछ महीनों पहले अपनी राय बनाता है, लेकिन एक छोटा सा वोट का प्रतिशत होता है वो दो कई बार तीन परसेंट तक रहता है। कई चुनावों में पहले ऐसा साबित हो चुका है।
हम्म।
उसको जो स्विंग वोटर हम बोलते आए हैं, और वो आखिरी दिनों में या वोटिंग के दिन भी अपनी राय बदल देता है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो जिस, जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो ऐसे मनोवैज्ञानिक कारकों से बहुत प्रभावित भी होता है। अब जो दरें फलोदी बाजार की जो बताई जा रही हैं, जैसे 310 सीट के लिए 30-35 पैसे का वहाँ पर जो रेट बताया जा रहा है, आ, उस रेट के बारे में अगर आप देखेंगे तो वो लगातार बदलता गया है। हर चरण के बाद में वो रेट बदला है, आने वाले जो चरण है वो फिर वो बदलेगा।
हम्म। हम्म।
तो उनके जो कारक हैं सट्टा बाजार के, वो भी मनोवैज्ञानिक कारक हैं। पूरा बाजार ही वो मनोविज्ञान पर टिका हुआ है, ये बात सही है। लेकिन मैं एक बात और बताना चाहता हूँ शरद जी कि सट्टा बाजार में जो लोग राजनीतिक नतीजों पर सट्टा लगाते हैं वो बहुत गहरे अध्ययन करते हैं, बड़ी खबरें लेते हैं, फोन लगाते हैं तमाम जगह और अपना एक पूरा तैयार करते हैं, एक पूरी एक शीट तैयार करते हैं और उसके बाद वो पैसा लगाते हैं।
जी, जी, जी। खबरें ले परसेप्शन हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, तो आपने सही कहा, सट्टा अनंत सट्टा कथा अनंता।
तो
इस पर एक शोध की आवश्यकता होगी कि आखिर ये लोग भी क्या आ, किस किस तरह के लोगों से संपर्क करते हैं और किस तरह से आगे बढ़ते हैं।
हम्म।
क्या ये भी बहुत वैज्ञानिक रूप अख्तियार कर चुके हैं और ये भी सेफोलॉजिस्ट जो होते हैं चुनाव के, उनको भी बात करते हैं और तमाम आर्टिकल्स पर भी निगाह रखते हैं और क्या पत्रकारों की भी मदद लेते हैं। माफ़ कीजिएगा पत्रकार, क्षमा करें, मेरा और कोई इशारा इसकी तरफ नहीं है। अनिल जी, कंक्लूड करूंगा आपकी तरफ आकर, क्या आप ये ये भी एक कारण देखते हैं बीजेपी की तरफ अगर जाने का जो दावा है आ, सट्टा बाजार का भी और समीक्षकों का भी, कि वो ननिहाल है प्रभु श्री राम का, और ये 500 सालों बाद का एक अद्भुत अवसर जो भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में हुआ। और मध्य प्रदेश का चित्रकूट एरिया एक ऐसा क्षेत्र है जहां प्रभु श्री राम ने आ, माता सीता और लक्ष्मण जी के साथ सबसे अधिक समय बिताया। तो ये दोनों राज्य कहीं ना कहीं प्रभु श्री राम से उत्तर प्रदेश की तरह जहां अयोध्या है कनेक्ट होते हैं प्रभु श्री राम से। तो क्या ये भी एक फैक्टर होगा जो चुनाव पर असर डालेगा?
बिल्कुल शरद जी, आ, मैं एक बात और जोड़ना चाहूंगा। जब आप बात कर रहे थे कि अविभाजित मध्य प्रदेश में कांग्रेस भाजपा के जो परिणामों की बात आप कर रहे थे, तो मैं आपको बताऊंगा, और ये आश्चर्यजनक बात है कि तब भी छत्तीसगढ़ से कांग्रेस सबसे ज्यादा सीटें छत्तीसगढ़ से ही जीतती थी और इसी दम पर उनकी सरकारें भी बना करती थी।
हम्म।
छत्तीसगढ़ राज्य की मांग भी इसीलिए उठाई गई कि राजनीतिक के नेतृत्व सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़ से दिया जाता है, लेकिन उसका जो आ, सत्ता का लाभ है वो बाकी जिलों और राज्यों को मिलता है। तो ये एक मांग थी। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस हमेशा मजबूत रही और उस समय यहाँ से भी सबसे ज्यादा सीटें कांग्रेस जीतती थी। लेकिन जहां तक आपने छत्तीसगढ़ की रा, राम राम की ओर अगर आपने मोड़ा है छत्तीसगढ़ को, निश्चित तौर पर यह अभी राजनीति के केंद्र में है, क्योंकि बीजेपी ने जिस तरह अयोध्या में राम मंदिर का मुद्दा उठाया, कांग्रेस उसके सामने या पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जब उनकी सरकार बनी तो यहाँ पर उन्होंने राम वन पथ गमन ऐसे बहुत सारे विकास प्रोजेक्ट पर काम किया और जो काफी सराहा भी गया। और जिस तरह उन्होंने स्वदेशी पर काम किया, जिस तरह उन्होंने गौ सेवा पर काम किया, आ, कई बार तो आरएसएस के संगठनों ने जा करके स्वागत किया भूपेश बघेल का कि आपने बहुत अच्छा ये स्वदेशी मॉडल अपनाया है। तो कांग्रेस ने सहानुभूति बटोरी, भूपेश बघेल ने अयोध्या के राम मंदिर के सामने अपना राम वन पथ गमन का मॉडल खड़ा किया, लेकिन आ, वो अंजाम पे इसलिए नहीं पहुंच पाया क्योंकि उसमें करप्शन हुआ।
हम्म।
अभी बीजेपी ने वही मुद्दा उठाया विधानसभा में भी, चुनाव में भी उठाया कि आपने वहां राम वन पथ गमन में भी 340 करोड़ का घोटाला कर डाला। तो कांग्रेस ने थोड़ा सेंध लगाने की कोशिश जरूर की राम वन पथ गमन प्रोजेक्ट से और चंद्री में राम मंदिर बनवा करके, लेकिन बीजेपी ने।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 मैं कंक्लूड करूंगा। अन, अनिल जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, और मुझे लगता है कि दोनों विश्लेषक आप अनिल जी छत्तीसगढ़ से और जयप्रकाश जी भोपाल से सहमत होंगे कि जैसा आप कह रहे हैं कि एक बड़ा स्ट्रांग होल्ड रहा है विधानसभाओं चुनावों की अगर हम बात करें छत्तीसगढ़, मुझे भी याद है आ, कि मैंने हमेशा देखा कि जब भी कांग्रेस को बढ़त मिलती थी तो सबसे पहले विधानसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ से मिलती थी। तो ये बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन लोकसभा में मंजर मुख्तलिफ होता था। लेकिन इस बार जहां दोनों राज्यों में बड़ी कड़ी टक्कर बताई गई थी और फलोदी सट्टा बाजार भी कड़ी टक्कर बता रहा था, जब वहाँ बहुत मध्य प्रदेश में तो बहुत थम्पिंग मेजॉरिटी थे और छत्तीसगढ़ में भी अच्छे खासे जनादेश थे, जब बीजेपी ने दोनों राज्यों में सरकार बनाई है, तो इसका मतलब है कि कहीं क्या कोई अंडर करंट है जो लोकसभा में और मजबूत होकर आएगा, ये देखना एक तो बहुत दिलचस्प होगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि ये हिंदी हार्डकोर पट्टी जो है मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की, ये कहीं ना कहीं हिंदुत्व की एक जो भावना है उससे संचालित होती है और इसीलिए बीजेपी इन दोनों राज्यों को एक बहुत अलग उम्मीद के साथ देखती है। बहरहाल ये तो चार जून के नतीजे बताएंगे, जब अनिल जी भी हमारे साथ होंगे, जयप्रकाश जी भी हमारे साथ होंगे। बहुत शुक्रिया जयप्रकाश जी, बहुत शुक्रिया Anil. Over to you Sakshi. अब हम कंक्लूजन की तरफ बढ़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, तो देखिए सट्टा बाजार का आकलन सामने आ चुका है और इस पर हमने चर्चा भी कर ली।
जी।
हालांकि अभी दो चरण बाकी हैं और दो चरण के बाद ये आकलन फिर से ऐसे इधर से इधर भी हो सकता है, उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। आगे आप देखिए एमपी से जुड़ी हुई खास खबरों का बुलेटिन एमपी की बात। नमस्कार।